नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडे। तमाम दर्शकों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। साथ ही साथ आज नागपंचमी है। नागपंचमी पर भगवान शिव उनकी मनचाही मुरादें पूरी करें, इस बात की कामना हम करते हैं। तो आज बड़ा मौका है और एक छोटी सी बात बताना आपको जरूरी है। इस बड़े मौके की छोटी सी बात यह है कि आपके घर में अगर गंदगी है, अगर जाले हैं, सीलन है, तो इसका क्या प्रभाव पड़ता है आपकी किस्मत पर, आपके भाग्य पर, आज इस विषय पर बात करेंगे। यानी आपको अपने समाज के साथ-साथ अपने घर को भी साफ सुथरा रखना है और इस साफ सुथरा रखने के प्रभाव और परिणाम क्या होंगे, गंदगी के असर क्या होंगे, आज इस विषय पर बात करेंगे। चाल चक्र में क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। चाल चक्र में आज बात करेंगे कि क्या घर के जाले आपकी किस्मत बिगाड़ रहे हैं, क्या घर की दीवारों पर सीलन आ गई है, इसका प्रभाव क्या है, और अपने घर से निगेटिविटी को दूर कैसे करें कि अगर आपके घर में सीलन आने लगे तो इसका प्रभाव क्या है और इसका असर क्या है। देखिए, अगर घर में अचानक सीलन आने लगे तो समझना चाहिए कि आपके जीवन में शनि की स्थिति ठीक नहीं है, या यूं कह लें कि जिनके घर में शनि की पोजीशन ठीक नहीं होती है उनके घर में आम तौर पर सीलन आ जाती है या सीलन दिखाई देती है। ऐसा होने पर घर में रहने वाले लोगों का स्वास्थ्य खराब होता है। स्वास्थ्य तो खराब होता ही है, मुकदमेबाजी की और कर्जों की नौबत भी आ जाती है और सबसे बढ़कर बिना कारण के मानसिक तनाव बढ़ता जाता है, बिना कारण के तनाव होता चला जाता है। अगर घर में सीलन आ रही है तो ये बता रहा है कि आप लोगों के जीवन में शनि की स्थिति अच्छी नहीं है। ये स्वास्थ्य भी खराब करेगा, मानसिक और शारीरिक तनाव भी बढ़ाता चला जाएगा। अब अगर ऐसा हो रहा है तो इससे बचने के उपाय क्या हैं? एक तो ऐसे घर में रहिए जहां सूर्य का पर्याप्त प्रकाश आता हो। सूर्य के प्रकाश से सीलन चली जाती है और सूर्य के प्रकाश से जो शनि की निगेटिविटी है वो दूर हो जाती है। तो घर में पर्याप्त सूर्य के प्रकाश की व्यवस्था कीजिए।
और घर की महिलाओं के साथ अच्छा व्यवहार कीजिए, ये भी बड़ा ज़रूरी है। अगर घर में सीलन आ रही है तो इसका मतलब ये भी हो सकता है कि आप घर की महिलाओं के साथ अच्छा व्यवहार नहीं करते हैं। रोज सवेरे और रोज शाम को अपने पूजा स्थल पर तिल के तेल का या घी का दीपक जलाइए। ऐसा करने से अगर सीलन की वजह से जीवन में कोई दिक्कत है या जीवन में कोई दिक्कत आने की संभावना बनती है तो वो दिक्कत, वो संभावना दूर हो जाएगी। तो अगर घर में सीलन है तो इसको नजरअंदाज मत कीजिए, इसको ठीक करवाइए और साथ ही साथ इस बात का ध्यान भी रखिए कि आपकी kundli में, आपके जन्मांग में शनि की स्थिति बेहतर नहीं है। दूसरी प्रॉब्लम क्या है? घर में धूल का ज्यादा होना। घर में धूल ज्यादा हो तो क्या होता है? देखिए, धूल और मिट्टी जो है ये मुख्य रूप से मंगल से संबंध रखती है। धूल और मिट्टी की बात करें तो इसका सीधा संबंध जिस ग्रह से होता है उसे कहते हैं मंगल। घर में थोड़ी बहुत धूल देखिए सबके होती है और उसको बहुत बुरा नहीं कह सकते, लेकिन बहुत ज्यादा धूल अगर घर में है तो इसकी वजह से समस्या की स्थितियां बन जाती हैं। घर में बहुत ज्यादा धूल होना अच्छा नहीं होता, इसकी वजह से प्रॉब्लम आती है। इसके कारण से परिवार में मतभेद होने लगते हैं। अगर आपके घर में धूल ज्यादा आएगी और उसकी प्रॉपर सफाई नहीं होगी तो परिवार में मतभेद होंगे, भाई भाई में तनाव होगा और अलगाव की नौबत आ जाएगी। भाई भाई के बीच में विवाद बढ़ेगा और सेपरेशन की स्थितियां ऐसी दशा में बन सकती हैं। घर के लोगों में क्लेश बढ़ने लगता है, घर के लोगों में विवाद शुरू हो जाता है, झगड़े लड़ाइयां शुरू हो जाती हैं और कभी-कभी घर के लोगों में रक्त संबंधी समस्या भी होती हुई दिखाई देती है अगर घर में धूल मिट्टी बहुत ज्यादा आने लगे तो। अब घर में अगर धूल मिट्टी ज्यादा आ रही है और उसका बुरा प्रभाव पड़ रहा है तो इसके बुरे प्रभाव को दूर करने के उपाय क्या हैं? घर में नमक मिले हुए जल का पोंछा लगाइए। घर में जब भी पोंछा लगता है उसमें एक चम्मच डेढ़ चम्मच नमक मिलाइए और नमक मिले हुए जल का पोंछा लगाएं तो बहुत अच्छा होगा। हर मंगलवार को घर में सुंदर कांड का पाठ करें और घर के जितने भी लोग इसमें शामिल होकर के, सारे लोग शामिल होकर के अगर पाठ करें तो बहुत अच्छा होगा। इस दिन घर में मीठी चीजों का भोग हनुमान जी को लगाना चाहिए। मंगलवार के दिन सुंदरकांड का पाठ करें, हनुमान जी को मीठी चीज का भोग लगाएं और उसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करें तो बहुत ही ज्यादा अच्छा होगा।
तीसरी एक समस्या है, अक्सर घर के कोनों में, किनारों में, छत के ऊपर, पंखों के बीच में जाले होते हैं। मकड़ियों के जाले घर के कोने-कोने में, खासतौर से बाथरूम के कोने में ज्यादातर दिखाई देते हैं। क्या मतलब होता है इसका? घर में जाले ज्यादा हों तो समझना चाहिए कि घर में निगेटिव एनर्जी, नकारात्मक ऊर्जा ज्यादा है। अगर घर में जाले हों तो घर में नकारात्मक ऊर्जा की सूचना है, निगेटिव एनर्जी की इंफॉर्मेशन है। ऐसी दशा में घर में आर्थिक नुकसान होने की संभावना बहुत ज्यादा होती है। अगर घर में ज्यादा जाले होने लगे तो घर में आर्थिक नुकसान होने की जो पॉसिबिलिटी है, जो संभावना है, वो काफी ज्यादा रहती है। आकस्मिक रूप से घटनाएँ और दुर्घटनाएँ घटने लगती हैं घर के लोगों के साथ, और अनावश्यक धन की बर्बादी होती है। धन अनावश्यक बर्बाद होता है, कभी इस बीमारी में जा रहा है, कभी उस बीमारी में जा रहा है, कभी कर्जे में डूब रहा है, कभी यहां डूब रहा है, कभी वहां डूब रहा है। अनावश्यक धन की बर्बादी होनी शुरू हो जाती है और घर के लोगों का स्वास्थ्य खराब होने लगता है। घर में जाले होने के बड़े बुरे असर हैं। जहां निगेटिव एनर्जी ज्यादा होगी या जहां पर पॉजिटिव एनर्जी कम होगी, वहां पर जाले होने की संभावना भी ज्यादा होती है, जाले होने की संभावना भी ज्यादा रहती है और घर के लोगों के जीवन में तमाम तरह की दिक्कत आनी शुरू हो जाती है। अगर आपके घर में जाले हैं और हो रहे हैं तो सावधान हो जाएं, इससे बचें। बचने के उपाय क्या हैं? जहां भी जाले आपको दिखाई दें उसे तुरंत हटाइए। घर में जालों का बहुत होना अच्छा नहीं होता है। और जहां पर जाले हैं वहां पर एक दीपक एक बार जला करके जरूर दिखा दीजिए। रोज शाम को घर के हर कमरे में धूप बत्ती जलाइए ताकि घर के कोनों-कोनों में जो निगेटिव एनर्जी है वो आसानी से निकल सके, नकारात्मक ऊर्जा समाप्त हो सके। और पूजा के समय तीन बार शंख जरूर बजाइए। जब आप पूजा करते हैं तो तीन बार शंख बजाना आपके लिए फायदेमंद होगा। शंख की ध्वनि जहां-जहां तक जाती है वहां-वहां तक अगर नकारात्मक ऊर्जा जमी हुई है, नकारात्मक ऊर्जा अगर इकट्ठा है तो निश्चित रूप से वो निगेटिव एनर्जी निकल जाती है। बहुत बार ऐसा होता है कि हम घर में पौधों को लगाते हैं, पौधों को लगाने का प्रयास करते हैं, लेकिन पौधे सूख जाते हैं, पौधे लग नहीं पाते। कभी तुलसी लगाई तो सूख गया, कभी नीम लगाया तो सूख गया, कभी किसी फ्लावर का पौधा लगाया तो सूख गया। घर में पौधे नहीं लग पाते हैं। कारण क्या है इसका?
देखिए, पौधे बहुत जल्दी किसी भी घर की ऊर्जा को महसूस कर लेते हैं। किसी भी घर की एनर्जी का लेवल क्या है, इसको पौधे बहुत जल्दी महसूस करते हैं। अगर घर में निगेटिव एनर्जी बहुत ज़्यादा है, घर में नकारात्मक ऊर्जा बहुत ज़्यादा है, तो आपके घर में पौधे लग नहीं पाएंगे। और अगर पॉजिटिव एनर्जी भी है लेकिन निगेटिव एनर्जी ज़्यादा है तो पौधे लग तो जाएंगे, लेकिन कुछ समय बाद बिना किसी वजह के सूख जाएंगे। और जहां पर तुलसी का पौधा भी न लग पाए वहां नकारात्मक ऊर्जा सबसे ज्यादा होती है, क्योंकि तुलसी का पौधा बहुत पॉजिटिव पौधा है और आम तौर पर ऐसी जगह पर लग जाता है जहां पर निगेटिव एनर्जी होती है, वो निगेटिव एनर्जी को सोख लेता है। लेकिन जहां भी जरूरत से ज्यादा निगेटिव एनर्जी होगी वहां तुलसी का पौधा भी सूख जाएगा। तो अगर आपके घर में तमाम प्रयासों के बावजूद पौधे नहीं लग पा रहे हैं और बार-बार ये बात समझ में आ रही है कि घर में निगेटिव एनर्जी ज़्यादा है, घर में नकारात्मक ऊर्जा ज़्यादा है, तो इस समस्या को दूर कैसे करें, क्या उपाय है इसका? घर में धूप की और प्रकाश की पर्याप्त व्यवस्था कीजिए। घर में धूप का होना और प्रकाश का होना नितांत आवश्यक है। घर में धूप और प्रकाश की पर्याप्त व्यवस्था करनी चाहिए। दोनों वेला घर में दीपक जलाइए, घी का दीपक या तिल के तेल का दीपक सुबह शाम जलाइए और शंख बजाइए तो बहुत अच्छा होगा। घर में गंदे कपड़े इकट्ठा ना हो, घर में कूड़ा कबाड़ इकट्ठा ना हो, इस बात का ध्यान रखिए, क्योंकि अगर आप घर में गंदे कपड़े इकट्ठा करते चले जाएंगे और घर में जो जूते इस्तेमाल नहीं करते, चप्पल इस्तेमाल नहीं करते, उनको इकट्ठा करते चले जाएंगे तो ऐसी दशा में घर में निगेटिव एनर्जी जम जाएगी और अगर निगेटिव एनर्जी जमेगी तो आपको बहुत सारी दिक्कतें परेशान नहीं कर, परेशान करेंगी। और उसकी पहली सूचना यही है कि आपके घर में जाले भी लगेंगे और आपके घर में पौधे नहीं लग पाएंगे। कभी-कभी घर में एकदम से ऐसा होने लगता है कि जो इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स के सामान है ना, वो बिल्कुल ख़राब होने लगते हैं। कभी फ्रिज ख़राब हो गया, कभी टीवी ख़राब हो गई, कभी एयर कंडीशन ख़राब हो गया, यानी इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स के सामान लगातार ख़राब होने लगते हैं। ऐसी दशा में क्या करना चाहिए? अगर घर में इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स के सामान ख़राब होने लगे तो समझना चाहिए कि राहु अनुकूल नहीं है। अगर आपके घर में लगातार इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स के सामान खराब हो रहे हैं तो इसका मतलब यही है कि आपका राहु अच्छा नहीं है।
ऐसी दशा में जो निगेटिव चीजें होती हैं, जो नकारात्मक चीजें होती हैं, वो अचानक घटने लगती हैं जीवन में। घर में धन का नुकसान होने लगता है और खास तौर से जीवन में आकस्मिक घटना घटती है। कभी नुकसान हो गया, कभी रास्ते में चोट लग गई, कभी रखा हुआ पैसा चोरी हो गया, कभी सड़क पर जा रहे हैं कोई मोबाइल छीन कर ले गया। अचानक से चीजें घटती हैं बिना किसी एक्सपेक्टेशन के, अचानक से निगेटिविटी आनी शुरू हो जाती है। अगर घर में इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स के सामान खराब हो रहे हैं तो ये इस बात की सूचना है कि आपका राहु खराब है, सावधान हो जाइए। कैसे सावधान हो? अगर घर में इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स के सामान खराब हो रहे हों तो इससे बचने के उपाय क्या हैं? क्या उपाय करें? हर शनिवार को मिश्रित अनाज का दान कीजिए। गेहूं है, ज्वार है, बाजरा है, जौ है, रागी है, मक्का है, मिश्रित अनाज का दान करना आपके लिए बहुत अच्छा होगा। घर से टूटे फूटे और खराब सामान हटा दीजिए। घर में एक तुलसी का पौधा लगाइए और उस पौधे के नीचे रोज घी का दीपक जलाइए। लेकिन याद रखिए, रविवार के दिन तुलसी के पौधे के नीचे घी का दीपक नहीं जलाएंगे। तो आपके घर में जो ये छोटी-छोटी चीजें हैं, ये निश्चित रूप से कुछ बड़ा इशारा कर रही हैं। इसको जितना जल्दी समझ करके आप इसके हिसाब से उपाय करेंगे, आपके लिए उतना ही ज्यादा बेहतर होगा।